माघ कृष्ण पक्ष की चौथ को गणेश चौथ का व्रत होता है। इसे संकटी चौथ और सकट चौथ भी कहते हैं। सुबह पहले सिर सहित नहाएं, मेहंदी लगाएं और सफेद तिल और गुड़ का तिलकुट बनाएं। एक पटरे पर जल का लोटा, चावल, रोली, एक कटोरी में तिलकुट और रुपए रखकर जल के लोटे पर सतिया बनाकर तेरह टिक्की करें और चौथ व विनायक जी की कहानी सुने। तब थोड़ा सा तिलकुट ले लें। कहानी सुनने के बाद एक कटोरी में तिलकुट और रुपए रखकर हाथ फेर कर सासू जी के पैर छू कर दे दें। जल का लोटा और हाथ के तिल उठाकर रख दें। शाम को चंद्रमा को अर्घ देकर जीम लें। एक रुपया और तिलकुट जो मिश्रानी कहानी कहे उसे दे दें। सब खाना खाएं और तिलकुट जरूर खाएं। उद्यापन विधि। अगर आपका इसी साल में बेटा हो या बेटे का विवाह हो तो चौथ माई का उद्यापन होता है। एक सेर सफेद तिल और एक सेर गुड़ मिलाकर तिलकुट करें और एक चम्मच से तिलकुट की तेरह कुटी करें। उस पर एक तिल रखकर इच्छा अनुसार पैसे रख दें। मिनस कर सासू जी के पैर छू कर दे दें। चौथ माई की कहानी सुने और विनायक जी की कहानी सुने। सिर्फ चौथ माता का उद्यापन करें तो एक थाली में तेरह जगह चार चार पूरी और हलवा रखें और एक तिल रख कर उस पर पैसे रख कर सासू जी के पैर छू कर दे दें और ब्राह्मणी को भी जिमाएं। ब्राह्मणी को एक कुड़ी तिल और हलवा पूरी दे दें और दक्षिणा दें।
सकट चौथ व्रत कथा। एक साहूकार और एक साहूकारनी थे। वह धर्म पुण्य को नहीं मानते थे। इसके कारण उनके कोई बच्चा नहीं था। एक दिन साहूकारनी पड़ोसी के घर गई। उस दिन सकट चौथ था। वहां पड़ोसन सकट चौथ की पूजा कर कहानी सुना रही थी। साहूकारनी ने पड़ोसन से पूछा, तुम क्या कर रही हो? तब पड़ोसन बोली कि आज चौथ का व्रत है, इसलिए कहानी सुना रही हूँ। तब साहूकारनी बोली, चौथ के व्रत के करने से क्या होता है? तब पड़ोसन बोली, इसे करने से अन्न धन सुहाग पुत्र सब मिलता है। तब साहूकारनी ने कहा, यदि मेरे गर्भ रह जाए तो मैं सवा सेर तिलकुट करूंगी और चौथ का व्रत करूंगी। श्री गणेश भगवान की कृपा से साहूकारनी के गर्भ रह गया। तो वह बोली कि मेरे लड़का हो जाए तो मैं ढाई सेर तिलकुट करूंगी। कुछ दिन बाद उसके लड़का हो गया तो वह बोली कि हे चौथ भगवान, मेरे बेटे का विवाह हो जाएगा तो मैं सवा पांच सेर का तिलकुट करूंगी। कुछ वर्षों बाद उसके बेटे का विवाह भी तय हो गया। उसका बेटा विवाह करने चला गया, लेकिन उस साहूकारनी ने तिलकुट नहीं किया। इस कारण चौथ माता गरजती हुई आई। उन्होंने फेरों से उसके बेटे को उठाकर पीपल के पेड़ पर बिठा दिया। सभी वर को खोजने लगे पर वह नहीं मिला। इधर उधर लोगों ने बहुत ढूंढा परंतु वह किधर भी नहीं मिला। इधर जिस लड़की से साहूकारनी के लड़के का विवाह होने वाला था वह अपनी सहेलियों के साथ गणगौर पूजने के लिए जंगल में दूब लेने गई।
तभी रास्ते में पीपल के पेड़ से आवाज आई, ओ मेरी अर्धब्याही। यह बात सुनकर जब लड़की घर आई, उसके बाद वह धीरे धीरे सूख कर कांटा होने लगी। एक दिन लड़की की माँ ने पूछा, मैं तुम्हें इतना अच्छा खिलाती पिलाती हूँ, फिर भी तुम क्यों सूखती जा रही हो, ऐसा क्यों? तब लड़की अपनी माँ से बोली कि जब मैं दूध लेने जाती हूँ तो पीपल में से एक आदमी बोलता है कि आ मेरी अर्धब्याही, उसने मेहंदी लगा रखी है, सेहरा बांध रखा है। तब उसकी माँ ने पीपल के पेड़ के पास जाकर देखा तो वह उसका जमाई है। तब उसकी माँ ने जमाई से कहा, यहाँ क्यों बैठे हो? मेरी बेटी तो अर्धब्याही कर दी, अब क्या लोगे? साहूकारनी का बेटा बोला, मेरी माँ ने चौथ का तिलकुट बोला था, लेकिन नहीं किया, इसलिए चौथ माता ने नाराज होकर मुझे यहाँ पर बैठा दिया। यह सुनकर उस लड़की की माँ साहूकारनी के घर गई। उससे पूछा कि तुमने सकट चौथ का कुछ बोला है क्या? तब साहूकारनी बोली, तिलकुट बोला था। उसके बाद साहूकारनी बोली, मेरा बेटा घर आ जाए तो ढाई मन का तिलकुट करूंगी। इससे श्री गणेश भगवान प्रसन्न हो गए और उसके बेटे को फेरों में लाकर बिठा दिया। बेटे का विवाह धूमधाम से हो गया। तब साहूकारनी के बेटा एवं बे, बहू घर आ गए। तब साहूकारनी ने ढाई मन तिलकुट किया और बोली, हे चौथ देव माता, आपके आशीर्वाद से मेरे बेटे बहू घर पर आए हैं, जिससे मैं हमेशा तिलकुट करके व्रत करूंगी। इसके बाद सारे नगर वासियों ने तिलकुट के साथ सकट चौथ करना प्रारंभ कर दिया। हे सकट चौथ माता, जिस तरह साहूकारनी के बेटे बहू मिलवाए, वैसे ही हम सबको मिलवाना। इस कथा को कहने सुनने वालों का भला करना। बोलो चौथ माता की जय, गणेश जी भगवान की जय।